ब्रेक के बाद बात करेंगे Abu Dhabi की, जहां खाड़ी देशों का सबसे बड़ा Hindu Mandir बनकर तैयार है। बस इंतजार उस वक्त का है जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मंदिर का उद्घाटन करेंगे।
आराध्यो नृत्यैः श्रवसुखदकाव्यैः सुललितैः महाशास्त्राभिज्ञैर्निपुणमतिभिः कीर्तितयशा जगन्नाथो नित्यं हृदयभुवने नृत्यतु मम।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज UAE की राजधानी Abu Dhabi में UAE के पहले मंदिर Hindu Mandir का उद्घाटन करने वाले हैं। भारतीय समय के अनुसार शाम को 6 बजे, आज शाम को 6 बजे पीएम baps Swami Narayan Hindu Mandir का लोकार्पण करेंगे। मंदिर के उद्घाटन की तैयारियां पूरी हो चुकी हैं और मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा समारोह भी कर लिया गया है।
ॐ स्वामिनारायणाय नमः।
साल 2018 में इस मंदिर का शिला पूजन हुआ था। प्रधानमंत्री ने खुद मंदिर का प्रोजेक्ट लॉन्च किया था और लगभग छह साल बाद Abu Dhabi में विशाल मंदिर बनकर तैयार है। मंदिर को लेकर लोग उत्साह से भरे हुए हैं। ऐसे में उद्घाटन समारोह में करीब 5000 श्रद्धालु पहुंचने की उम्मीद है। 700 करोड़ की लागत से तैयार इस Hindu Mandir से PM Modi पूरे विश्व को सनातन और वसुधैव कुटुंब, वसुधैव कुटुंबकम का संदेश देने जा रहे हैं।
ॐ स्वामिनारायणाय नमः। ॐ स्वामिनारायणाय नमः। ॐ स्वामिना।
तो फिलहाल क्या कुछ माहौल है वहां पर वो हम जानेंगे। हमारे सहयोगी अमित सीधे Abu Dhabi से हमारे साथ जुड़ गए हैं लाइव। अमित, गौरवशाली पल पूरे भारत देश के लिए, किस तरह का माहौल फिलहाल आप देख रहे हैं वहां पर, क्या कुछ तैयारियां हैं उद्घाटन को लेकर?
कोई दो राय नहीं सुमित, ये गौरवशाली पल है सभी भारतीयों के लिए और ख़ास तौर से उन भारतीयों के लिए जो लंबे अरसे से Abu Dhabi में या फिर UAE के किसी भी हिस्से में रह रहे हैं। उनका ये सपना था कि Abu Dhabi में भी एक दिव्य और भव्य मंदिर का निर्माण हो। उन्नीस सौ सत्तानवे में स्वामी जी ने सपना देखा था, 2012 से प्रयास शुरू किया गया। 2015 में प्रधानमंत्री मोदी जब पहली बार UAE के दौरे पर आए तब यहाँ पर राष्ट्रपति से मुलाकात के दौरान ये प्रस्ताव आगे बढ़ पाया। 2018 में जमीन मिलती है और 2019 में निर्माण कार्य शुरू होता है और 4 बरस की तपस्या के बाद मंदिर बनकर तैयार हो जाता है। मंदिर की दिव्यता और भव्यता की बात करें सुमित, तो अगर आपने दिल्ली का अक्षरधाम मंदिर देखा हो, हमारे दर्शकों ने देखा हो, तो करीब करीब उसी शैली में इस मंदिर का निर्माण किया गया है।
जी।
नागर शैली में मंदिर का निर्माण किया गया है। 30,000 मूर्तियां हैं इस मंदिर के भीतर जो स्थापित की गई हैं। इसके अलावा भगवान शिव के परिवार को यहाँ पर दर्शाया गया है। सभी देवी देवताओं की प्रतिमा उकेरी गई है पत्थरों पर। और ख़ास बात यह है कि राजस्थान से ही पत्थर लाए गए थे अयोध्या में दिव्य और भव्य मंदिर के निर्माण के लिए, और राजस्थान के पत्थर यहाँ पर BAPS स्वामीनारायण मंदिर के निर्माण में भी लगाए गए हैं। रही बात लोगों के उत्साह की, तो हम सुबह से लोगों से बातचीत कर रहे हैं सुमित। लोग UAE के अलग अलग हिस्सों से यहाँ पर पहुंचे हैं, इवन दुनिया के अलग अलग हिस्सों से लोग यहाँ पर पहुंचे हैं इस कार्यक्रम में शामिल होने के लिए, इस ऐतिहासिक पल का गवाह बनने के लिए, क्योंकि उन सबके लिए बहुत बड़ी बात है।
जी।
एक मुस्लिम देश में एक मंदिर का निर्माण हो जाए, दिव्य और भव्य मंदिर का निर्माण हो जाए, तो जाहिर सी बात है कि हर किसी को खुशी होती है। फिलहाल इंतजार हो रहा है प्रधानमंत्री मोदी का, शाम छह बजे यहाँ पर वो पहुंचेंगे और उसके बाद इस मंदिर का उद्घाटन करेंगे।
निश्चित तौर पर अमित, जिस तरीके से आपने कल स्टेडियम में देखा, हज़ारों की संख्या में भारतीय समुदाय के लोग वहां पर पहुंचे हुए थे और जब आप यहाँ पर मौजूद हैं, जहां मौजूद हैं वहां पर भी हम देख रहे हैं कई भारतीय हैं, तो लग नहीं रहा है कि UAE में मौजूद हैं आप, Abu Dhabi में मौजूद हैं, ऐसा लग रहा है कि भारत के किसी शहर में ही आप किसी राज्य में मौजूद हैं वहाँ पर।
बिल्कुल सही बात कही सुमित आपने। कल जब मैं स्टेडियम के भीतर भी मौजूद था तो वहां पर देश के हर हिस्से की झलक देखने को मिल रही थी। जो सांस्कृतिक कार्यक्रम वहां पर प्रस्तुत किए जा रहे थे उसमें यूपी के कलाकार भी थे, उसमें राजस्थान के कलाकार भी थे, गुजरात के कलाकार थे, महाराष्ट्र के कलाकार थे। तो एक साझा विरासत यहाँ पर, संस्कृत की साझा विरासत देखने को मिल रही थी। और प्रधानमंत्री मोदी ने भी मंच से इस बात का जिक्र किया। उन्होंने कहा कि देखिए, दोनों देशों के बीच दूरी भले है लेकिन दिलों में दूरी नहीं है। ये ढाई हजार किलोमीटर की दूरी बहुत कम है और मैं उस मिट्टी की महक आपके लिए लेकर आया हूँ जिस मिट्टी में आपने जन्म लिया। इस बात का जिक्र प्रधानमंत्री मोदी ने किया। और जब मैं लोगों से बातचीत कर रहा था जो स्टेडियम में मौजूद थे, तो वो यही कह रहे थे कि आज हम बदलते हुए भारत की तस्वीर देखते हैं तो बहुत खुशी होती है कि हमारा देश किस तेजी के साथ बदल रहा है। आज हमें गौरव का एहसास होता है इस देश में रहते हुए जब हम बताते हैं कि हमारा भारत कितना बदल गया है, कैसे वहाँ पर विकास की नई गाथा लिखी जा रही है, कैसे वो दुनिया की पांचवी बड़ी अर्थव्यवस्था बन गया है और कैसे दुनिया की तीसरी बड़ी अर्थव्यवस्था बनने की दिशा में आगे बढ़ चला है। इन तमाम बातों का जिक्र लोग कर रहे थे। और कल यकीन मानिए कि उस स्टेडियम में रहते हुए मुझे कहीं से भी एहसास नहीं हो रहा था कि मैं हिंदुस्तान में नहीं हूँ।
जी बहुत शुक्रिया अमित, बहुत धन्यवाद आपका जानकारी हम तक पहुंचाने के लिए, चर्चा करने के लिए अमित आपका बहुत शुक्रिया। तो इसी के साथ ही बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। नमस्कार।